तो हमेशा आपको वैसे जगह पर ही टारगेट करना चाहिए जहां पर एक ग्रुप या एक सेक्टर रन कर रहा हो। वैसे केसेस में क्या होगा कि जो आपके जो रिटर्न्स होंगे ना वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होंगे। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन एक काफ़ी अच्छा breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास TARC का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। कर रहा है अराउंड 260 के आसपास, तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा मोर देन 100% का। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन, और अगेन हम लोग सेम पैटर्न को ही ड्रॉ करने जा रहे हैं, कोई भी ज़्यादा चेंजेस नहीं करने जा रहे हैं। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि इस स्टॉक ने एक काइंड ऑफ बॉक्स पैटर्न बना रखा था। तो जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस करेंगे काफ़ी लंबे समय से ये जो स्टॉक था इस छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था और इसे हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो ये जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन दिसंबर 20 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 250 के आसपास, जिसका हमें आज के दिन एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. तो जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि आप ट्रेडिंग कर रहे हो या इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, आपके स्टॉक सिलेक्शन का जो रीजन होना चाहिए वो पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए, तभी आप लॉन्ग रन में एक अच्छा पैसा बना सकते हैं। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 260 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है two forty rupees on closing basis. जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है, तो जब भी कोई स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के ऊपर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमारे पास TARC के हंड्रेड शेयर्स हैं, स्टॉक जो है टेन परसेंट का मूव देता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि मैं फाइव क्वान्टिटी बुक करूँ या टेन क्वान्टिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है SHEMAROO का।
मीडिया सेक्टर का एक स्टॉक, तो रिसेंटली हमने इसको डिस्कस किया था यहाँ पर अराउंड 175 के आसपास, और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 215 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। तो बेसिकली क्या हुआ कि आज सेकेंड हाफ में अगर आप जाके चार्ट देखेंगे निफ्टी मीडिया का तो, तो आपको पता चलेगा कि सेकंड हाफ में काफ़ी अच्छा मूव दिया है मीडिया सेक्टर, मतलब वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। तो ये स्टॉक भी मीडिया सेक्टर में ही आता है। और मैंने आपको कई बार बताया कि जब भी कोई सेक्टर ही चल रहा है तो उसके जो भी स्टॉक है आप उस पर फोकस करिए, बिकॉज वहाँ पर आपको एक बड़े मूव देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपेरिजन में ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो जब भी हम लोग वॉल्यूम और प्राइस को कंबाइन करते हैं तो वहाँ पर आपको एक कंसेप्ट आना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, और वो है कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 215 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है 175 रुपीज ऑन क्लोजिंग बेसिस। हमारा फर्स्ट टारगेट है 235 का, सेकेंड टारगेट है हमारे पास 260 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 310 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है CEATLTD का, और ये रहा इसका चार्ट। तो हमने इसको सबसे पहले डिस्कस किया था अराउंड 1500 के आसपास, रिसेंटली डिस्कस किया था अराउंड 2700 के आसपास, और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 3150 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। सो, अभी तो मैं पैटर्न बता दूंगा कि इसमें कौन सा पैटर्न बन रहा है, उसमें कोई डिफिकल्ट चीज़ नहीं है। लेकिन अगर आप देखेंगे CEATLTD के बारे में तो CEATLTD है एक टायर सेक्टर का स्टॉक। तो टायर सेक्टर में आपको तीन स्टॉक पर ध्यान देना चाहिए, जैसे कि अपोलो टायर हो गया, एमआरएफ हो गया और CEATLTD। आज इन तीनों में हमें एक बड़ा मूव देखने को मिला है। मतलब क्या हुआ कि जो पूरा जो टायर सेक्टर है और आप कह सकते हो जो टायर दिम है उसमें मूवमेंट आ रहा है। तो हमेशा आपको वैसे जगह पर ही टारगेट करना चाहिए जहां पर एक ग्रुप या एक सेक्टर रन कर रहा हो। वैसे केसेस में क्या होगा कि जो आपके जो रिटर्न्स होंगे ना वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए कि चीज़ों को रिलेट करना चाहिए, तभी आप एक बेटर रिटर्न्स बना सकते हैं। बिकॉज जैसा कि अभी मैंने बताया कि एक सेक्टर या एक दिन चल रहा है ना, तो वैसे केसेस में क्या होगा कि उसके जो मूव करने की जो प्रोबेबिलिटी होती है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। बात करते हैं रीजन की। तो एक सिंपल सा रेजिस्टेंस और you can also say that supply zone.
और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of inverted head and shoulder pattern बना रखा था एंड आज के दिन हम इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो पहला रीजन है वो है inverted head and shoulder pattern का breakout. एक बात मैं आपको और बता दूं इस पैटर्न के बारे में कि ये जो पैटर्न होता है ये बुलिश इन नेचर होता है। दैट मीन्स कि breakout के डायरेक्शन में आपको बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं। आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन नवंबर 1994 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 3050 के आसपास, जिसका हमें आज के दिन एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 3175 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है 2960 रुपीज ऑन क्लोजिंग बेसिस। अब अगर बात करेंगे टारगेट की तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया था कि ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है और अभी हमने TARC के केस में डिस्कस किया था कि अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के ऊपर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है SAREGAMA का, अगेन एक मीडिया सेक्टर का स्टॉक। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि आज सेकेंड हाफ में जो मीडिया सेक्टर था वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा था। तो जब भी कोई सेक्टर परफॉर्म कर रहा है ना तो आपको उससे जो भी रिलेटेड स्टॉक है आपको उस पर ध्यान देना चाहिए, बिकॉज उसमें भी बड़े मूव्स आपको देखने को मिलेंगे। बात करते हैं रीजन की। तो लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 500 के आसपास and right now it is trading around 635। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा पैटर्न, और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था और इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो पहला रीजन है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे ये जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन अगस्त 2001 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 575 के आसपास, जिसका हमें आज के दिन एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout, also known as ATH का breakout. बात करते हैं लेवल्स की, तो अगर ये स्टॉक 635 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की, तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है 535 रुपीज ऑन क्लोजिंग बेसिस। जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है, तो जब भी कोई स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अपसाइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेज में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के ऊपर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। अब आइए डिस्कस करते हैं आज का लास्ट स्टॉक, और ये है DBCORP का, और ये रहा इसका चार्ट। सबसे पहले हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड नाइन्टी रुपीज़ के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया अराउंड टू सिक्सटी के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया अराउंड थ्री फिफ्टी के आसपास, और इसने हाई लगाया था फोर हंड्रेड का। नाइन्टी टू फोर हंड्रेड ऑलमोस्ट आपको मोर देन थ्री एक्स का रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक गेन एक सिंपल सा रेक्टेंगल, और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था, और इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। बात करते हैं लेवल्स की, तो अगर ये स्टॉक 385 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की, तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है three thirty rupees on closing basis. First target है हमारे पास 400 का, सेकंड टारगेट है हमारे पास 424 का, एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने एक नए ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.